ED ने इस चंदन रेड़ी को इतना पीटा गया, इतना मारा गया, इतना मारा गया कि इसके दोनों कान के परदे फट गए ED जो देश की सबसे ताकतवर जाच एजनसी के रूप में आप सब के सामने प्रस्तुत की जाती है वो किस तरह से जाच करती है, किस तरह से लोगों को प्रतारित करती है, किस तरह से उनके परिवारों को प्रतारित करती है और तो और जिसके कारण आज में पीसी कर रहा हूँ एक व्यक्ति को कहा गया, तेरी बेटी कालेज कैसे जाएगी, हम देखेंगे बेटी को धमकी, पत्नी को धमकी, पुढ़े माबाब को धमकी, मारना, पीटना, प्रतारित करना, और उसके बाद जबरन बयान लेना, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये न्यायाले के सामने उन लोगों के बयान है, ये पहला नाम है चंदन रेड़ी का, हाई कोर्ट में इतना पीटा गया, इतना मारा गया, इतना मारा गया, कि इसके दोनों कान के परदे फट गए, अरुन फिल्राई वो सक्स है, जिसकी पत्नी को, बेटी को धमकाया गया, इडी ने बयान लिया, न्यायाले में लिखकर देता है, समीर महंद्रू, भूसर विलगावी, इस व्य आजनीतिक नेताओं के नाम लेने के लिए, इडी के अधिकारियों ने तो मारा पीटा कान के परदे फट गए, वहाँ कुछ ऐसे भी लोग थे, जिनोंने हमको मारा पीटा जिनको जो इडी के ऑफिशल्स भी ने, कौन से लोग हैं, किस पाती के गुंडे इडी के दफ्तर म होना चाहिए, मैं देश के प्रधान मंत्री से पूछना चाहता हूँ, आपने बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ का नारा दिया है, बेटियों के नाम पर धंकी दी जाएगी, तो कोई आदमी तो अपने प्रान भी दे सकता है, कागच पे दसकत करना तो बहुत दूर की बा होगना है, हो अपने तो झाल झाल